नमस्कार दोस्तों, आप सभी को गुड मॉर्निंग। एंड आज के इस वीडियो में हम जो है Class 12th के जैक एग्ज़ाम जो होते हैं जो 2022-23 सेशन में, मीन्स आपका जो Term 1 एग्ज़ाम है आपका नवंबर में होने वाला है, तो उसके लिए कुछ टिप्स मैं आपको दे रहा हूँ। एंड आज के इस वीडियो में जो आपने टाइटल एंड थंबनेल देखा है उसके हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। तो आप सभी को मैं एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, ठीक है, कि आप सभी को आपने शर्मा गेस का नाम सुना होगा, शर्मा पब्लिकेशन के नाम तो अवश्य सुना होगा, ठीक है। आप शर्मा गेस इंग्लिश मीडियम के अगर आप हैं तो उसका ले लीजिएगा, एंड अगर आप हिंदी मीडियम के हैं तो उसका ले लीजिएगा। अब ये बात है कि सर अभी तो शर्मा छपा नहीं तो आएगा कहाँ से, ठीक है। तो मैं बता दूं कि शर्मा अगर आप बुक स्टॉल पे पता कर लोगे, अगर आपको मिल जाता है तो ठीक है, एंड नहीं मिलता है तो हम जो है शर्मा का कुछ कुछ ऑब्जेक्टिव करवाएंगे। अब आप बोलोगे कि सर मॉडल पेपर तो सॉल्व हो रहा है, मॉडल पेपर तो जारी कर ही देगा एग्जाम से 45 दिन पहले, तो आप इसे क्यों करवा रहे हो? तो इसके पीछे का रीज़न है कि देखिए सिलेबस तो आपका चेंज नहीं है ना, जो Term 1 में सिलेबस है वो सिलेबस तो मतलब जो चैप्टर है, चैप्टर तो नहीं ना हटाया है, तो उस चैप्टर से संबंधित जो भी है चीज़ें उस सभी को हम बताने वाले हैं। उस चैप्टर से संबंधित जितने भी चीज़ें आपको क्वेश्चन में आने वाली है सब के बारे में आपको मैं बता दूं। ये जो है शर्मा गेस 2021-22 का है, ठीक है, मीन्स जो 2022 में एग्ज़ाम दिए हैं उन लोगों के लिए था। तो इसमें एक चीज़ हमको देखने को मिला कि जो मान लीजिए जो सिलेबस अभी जो आप लोग का जैक जो जारी किया है उस सिलेबस में कुछ कुछ इसका चैप्टर्स हैं, तो इसमें ऑलरेडी हमारा जो है सेट कर करके objective question and chapter wise, Sharma के खासियत है चैप्टर वाइज जितना ऑब्जेक्टिव होता है उतना देता है, तो क्यों ना इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लिया जाए, ठीक है। ये हमने कहीं से कलेक्शन किया है कि मतलब किसी से मांगा है कि दे दो जो भी है, उसके बाद हम आप तक प्रोवाइड करवा रहे हैं, ठीक है। तो जो हम सबसे पहले इसमें हम जो स्टार्ट करने वाले हैं ना, वो हम स्टार्ट करेंगे आपका आ, क्या बोलते हैं उसे, पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन हम लोग स्टार्ट करेंगे। क्या करेंगे? पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। एंड इस चैप्टर से संबंधित जितने भी ऑब्जेक्टिव आज हम लोग बना पाएंगे उन सभी को, मतलब जितना इसमें दिया हुआ है उन सभी को आज हम देख लेंगे। एंड उसके साथ मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ कि इससे अलग आपका अगर मॉडल पेपर भी जारी करेगा ना तो इससे अलग नहीं पूछेगा, इतना गारंटी है मेरी, ठीक है, ठीक है ना। देखिए पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन को हम लोग अभी स्टार्ट करते हैं एंड इसमें समझते हैं। आप सभी को पता होगा कि इस चैनल पे जियोलॉजी पढ़ाई होता है, लेकिन कुछ कुछ अंश जो है बायोलॉजी का भी हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, आप केमिस्ट्री बोलो केमिस्ट्री, फिजिक्स बोलो फिजिक्स, केमिस्ट्री सबको हम लोग करवाएंगे, बायोलॉजी जियोलॉजी सब कुछ करवा रहे हैं, ठीक है। एंड जियोलॉजी का तो ऑलरेडी हमारा वीडियो बन रहा है, आप देख सकते हैं। अच्छा, चैनल पे चेक करके आपको वीडियोज़ मिलेगा कहाँ, तो चैनल पे, चैनल के लोगों पे क्लिक कीजिएगा, ऊपर जाने के बाद प्लेलिस्ट दिखेगा, उसी प्लेलिस्ट में सब कुछ नीचे दिया हुआ है, तो उसे आप देखेंगे। तो आइए आज हम लोग इस मतलब कि पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम आ गए हैं अपने स्क्रीन पे एंड समय अब ज़्यादा पास नहीं करेंगे, डायरेक्ट हम लोग आते हैं पॉइंट पे। आप सभी को मैं बता दूं कि ये जो है ना इसमें आंसर दिया हुआ रहता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। तो पहला हमारा चैप्टर है sexual reproduction in flowering plants, ठीक है। तो इसमें जो मेरा क्वेश्चन नंबर वन है उसमें तंतु रूप उपकरण पाए जाते हैं। आप लोग के मैं बता दूं कि आप लोग जो है सिलेबस को अपने कोचिंग में पूरा कर रहे होंगे। मैं अकेला हूं इस चैनल पे, मेरा अभी कोई भी असिस्टेंट नहीं है कि मतलब कि हम सभी चैप्टर्स को कवर करें, ठीक है। सो आई होप that कि आप लोग बायोलॉजी का पूरा चैप्टर कंप्लीट कर रहे होंगे, तो उसका ये ऑब्जेक्टिव हम लोग क्लियर आज कर ही लेते हैं, ठीक है। तो प्रश्न बन जाता है कि तंतु रूप उपकरण पाए जाते हैं, किस में पाए जाते हैं, ठीक है। तो आप आंसर देख पा रहे होंगे अंड कोशिका में। किस में? आपको मैं बता दूँ ना कि राइटिंग एंड लिसनिंग बहुत याद रखना यार, क्योंकि राइटिंग मीन्स जो चीज़ हम बता रहे हैं ना, जो आपको लगे कि ये न्यू क्वेश्चन है, इसको आप लिख लो, ठीक है, लिख लो। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन की। तो इसमें लिखा हुआ है कि निषेचन के समय एक आदर्श आवृत बीजी का मादा युग्मक युग्मक उद्भिद जो होता है ना वो किस में होता है, मतलब कितना कोशिका होता है उसमें, ठीक है। तो इसमें आप लिख लोगे सात कोशिकीय। क्या होता है? सात कोशिकीय। चलिए आगे बढ़ते हैं। लघु बीजाणुधानी जो होते हैं कि आंतरिक परत को, मीन्स लघु बीजाणुधानी की आंतरिक परत को विकासशील परागकणों को पोषण प्रदान करती है, वह क्या है? तो उसे हम लोग टेपिटम कहते हैं। क्या कहते हैं? टेपिटम, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते चलिएगा, फटाफट हम लोग करवाते चलेंगे। इसमें हम बोल रहे हैं कि स्त्री केसर का वह भाग जो पराग के अनुकूल प्रकृति का निर्धारण करता है वह क्या है? तो स्त्री केसर का वह भाग जो है वर्तिकाग्र कहलाता है। क्या कहलाता है? वर्तिकाग्र कहलाता है, ओके। तो स्त्री केसर का भाग जो पराग के अनुकूल प्रकृति का निर्धारण करता है उसे हम लोग वर्तिकाग्र कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्त्री केसर जिसको पिस्टिल कहते हैं के तीन भाग होते हैं, ठीक है। तो तीनों भाग कौन कौन से होते हैं, तो मैं ऑप्शन नहीं पढ़ूंगा क्योंकि इसमें लेट होगा, आप सीधा से समझ लेना कि वर्तिका होता है जिसको स्टाइल कहते हैं, वर्तिकाग्र होता है जिसे हम लोग स्टिग्मा कहते हैं, एंड अंडप होता है जिसे ओवरी कहा जाता है, ठीक है। तो इस टाइप से आपका ये कंप्लीट हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे। एक ऐसा फूल, एक ऐसा फूल जिसमें पुमंग तथा जयांग, मतलब पुरुष वाला जो भाग है वो भी पाया गया एंड स्त्री वाला जो भाग है वो भी पाया गया, दोनों मौजूद है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग पूर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? पूर्ण की या फूल जो है पूर्ण है, इसमें दोनों भाग पाए जा रहे हैं। आगे बढ़ते हुए देखिए कि इम्ब्रायोसैक मतलब भ्रूण कोश जो होता है विकसित होता है किस में? तो गुरु बीजाणु में, ठीक है, गुरु बीजाणु में। आगे बढ़ते हैं, जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं उनके लिए भी देख सकते हैं, इंग्लिश में सब कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे, आप लोग भी वीडियो को देख सकते हैं। किस फल में बीज चोल नहीं पाया जाता है? किस फल में बीज चोल नहीं होता है, मीन्स एरिल नहीं होता है।
तो ये आम में नहीं पाया जाता है। किसमें? आम में नहीं पाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आम का खाया जाने वाला भाग को हम लोग क्या कहते हैं? तो आम को तो ऐसे भी जनरल आप समझ सकते हैं कि मध्य फल भित्ति को ही हम लोग खाते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। पूर्ण रूप से विकसित आवृत बीजी भ्रूण कोश में कितनी अगुणित तथा द्विगुणित कोशिकाएं होती है? तो इसमें हो जाता है सिक्स अगुणित होती है तथा एक द्विगुणित होती है। आगे बढ़िए, लिखा हुआ है कि युग्मक संलयन, ठीक है, का अर्थ क्या है? युग्मकों का संलयन का अर्थ मीन्स युग्मक संलयन क्या है? तो वही से सेम हो गया, युग्मकों का संलयन, सिंपल सा था ये। आगे बढ़िए, इसमें लिखा हुआ है थोड़ा सा ना, इसमें बताना है, ये ऐसे ऑप्शन नहीं है, लेकिन आपका जो पूरा शेड्यूल रहेगा एग्जाम में पूछने का क्वेश्चन तो इसी टाइप से पूछेगा आपको। मैं बता दे रहा हूँ इस चैप्टर से जितना भी ऑब्जेक्टिव बन रहा है आज हम लोग बनाकर ही मानेंगे। आवृत बीजी का भ्रूणपोष इंडोस्पर्म तथा त्रिगुणित, जिसको ट्राइप्लॉइड कहते हैं, ठीक है, होता है, तो क्या है, मतलब रॉन्ग है या राइट है? आवृत बीजी का भ्रूणपोष त्रिगुणित होता है, क्या करेक्ट है? तो करेक्ट है। क्या है? करेक्ट है। यहाँ पे देख सकते हो करेक्ट है, आंसर भी दिया हुआ है। एक बीजपत्री, ठीक है, में ग्राफ्टिंग संभव नहीं होता क्योंकि, मतलब समझ रहे हो ना, एक बीजपत्री में ग्राफ्टिंग संभव नहीं हो पाता, इसका रीज़न तो कुछ ना कुछ होगा। तो इसमें कैम्ब्रियम नहीं होता, इसमें क्या नहीं होता है? कैम्ब्रियम नहीं होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसके वे, वेजिटेटिव प्रोपागेशन में लेयरिंग का प्रयोग होता है? ठीक है, किसके वेजिटेटिव प्रोपागेशन में लेयरिंग का प्रयोग होता है? तो इसमें जैस्मिन के पौधों में होता है। किसमें? जैस्मिन में। आगे बढ़ते हैं। जीवन की सततता बनी रहती है किसके द्वारा? तो ये सबको पता होगा, जनन रिप्रोडक् रिप्रोडक्शन के द्वारा। आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ है कि बोम्बेक्स, ठीक है, बोम्बेक्स तथा मक्का जिसको मैज कहते हैं, में पर परागण किससे होता है? पहली चीज़ तो आपको यही समझना होगा कि पर परागण बोम्बेक्स तथा मक्का में होता है, तो आ, किसके द्वारा होगा? तो बोम्बेक्स जो है वो पक्षियों द्वारा होता है और मक्का में जो होता है वायु द्वारा होता है, ठीक है। एंड योजी जिसको कनेक्टिव कहते हैं, योजक, कनेक्टिव को हम लोग योजक भी बोल सकते हैं। तो योजक जो है किसके भाग होते हैं? तो ये परागकोश के भाग होते हैं। किसके भाग होते हैं? परागकोश के भाग होते हैं। आगे बढ़िए, एक परागकोश में कितने लघु बीजाणुधानी, ठीक है, पाए जाते हैं, मीन्स कितने होते हैं? तो एक परागकोश में आपके चार बीजाणुधानी लघु बीजाणुधानी होते हैं, ठीक है। आगे देखिए, मोनोथेक्स परागकोश अभिलक्षण है, तो किसमें? तो ये कपास में है। किसमें है? कपास में। आगे बढ़ते हैं, एंजियोस्पर्म जिसको आवृत बीजी कहते हैं में युग्मक कितना होता है या क्या होता है, युग्मकों को क्या बोलते हैं, ठीक है, तो उसको इम्ब्रायोसैक कहते हैं। क्या कहते हैं? इम्ब्रायोसैक। अब देखिएगा ना, अब इतना हम लोग देख लिए तो कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो रिपीटेड होंगे, अभी देखिएगा आगे आपको मिल जाएगा। परिपक्व भ्रूण कोश होता है, तो क्या होता है, आठ न्यूक्लिएट होता है तथा सात सेल्यूलर होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसमें कीटों द्वारा परागण क्या कहलाता है? तो कीटों द्वारा अगर परागण हो रहा है तो उसे हम लोग एंटोमोफिली कहेंगे। क्या कहेंगे? एंटोमोफिली कहेंगे। जब राइट हम बता रहे हैं तो इसमें ग्रीन कलर कर देते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हुए देखिए कि परागकोश एंथर से वर्तिकाग्र में, ठीक है, परागकण का स्थानांतरण ये बहुत ही सिंपल है, तो परागण कहलाता है। क्या कहलाता है? परागण। कि जब एंथर से स्टिग्मा में पोलेन का आ, क्या बोलते हैं स्थानांतरण, ठीक है ना, मतलब ट्रांसफर क्या कहलाएगा, तो उसे हम लोग परागण कहते हैं। चावल तथा वीट में परागण की जीवन क्षमता कितनी है? तो इन लोग में लग जाता है आपका तीस मिनट लगता है। कितना लग जाता है? तीस मिनट। लेकिन तीस मिनट ये जो है ना गलत हो जाएगा। परागण परागकण की जीवन क्षमता जो है एक मंथ तक होती है। कितनी होती है? एक मंथ तक। यहाँ पे ये गलत है, क्या हो जाएगा? एक मंथ। इसको आंसर देख के आपको नहीं जाना है कि इसमें आंसर दिया हुआ है तो चौथा आंसर हो जाएगा। इसका एक मंथ आपको लग जाएगा। परागकण की जीवन क्षमता इतनी होती है एक मंथ तक, ठीक है। ये तो आगे बढ़ते हैं, एक अंडप युक्त जयांग क्या कहलाता है? तो इसको एक अंडप है तो एक अंडपी ही कहेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, वह फूल जिसमें इन्फेरियर ओवरी पाया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो इपीजिनस कहते हैं। क्या कहते हैं? इपीजिनस कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, निषेचन के समय द्विबीजपत्री का भ्रूण कोश होता है तो एट सेल्यूलर होते हैं। कितने होते हैं? Eight cellular. आगे बढ़ते हैं, कौन वेजिटेटिव प्रोपागुल जिसको कायिक प्रवर्ध कहते हैं की तरह कार्य नहीं करता है? तो ईख का जो पर्व संधि होता है वो आपका कायिक प्रवर्धन की तरह कार्य नहीं करता है। आगे लैंगिक परिपक्वता जिसको सेक्सुअल मैच्योरिटी कहते हैं प्राप्त करने की जीव की पूर्ण अवस्था क्या कहलाती है? तो उसे कहते हैं जुवेनाइल फेज तथा वेजिटेटिव फेज दोनों कहा जाता है। तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी मीन्स एक तथा दो दोनों हो जाएगा। आगे है फिलीफॉर्म एपरेटस उपस्थित होता है, तो ये किसमें उपस्थित होता है? अंडकोशिका में। किसमें? अंडकोशिका में। आगे बढ़ते हैं, एम्ब्रायोसैक में किस कोशिका के माध्यम से पराग नलिका प्रवेश करता है? तो ये होता है डिजेनरेटेड साइनेग्रिड। आपको क्लियर पढ़ना है, आराम से ही पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं। डिजेनरेटेड साइनेग्रिड, ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर चौथा करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं कि सौ बीजों को बनने के लिए कितने अर्धसूत्री विभाजन मतलब मियोटिक डिवीजन की आवश्यकता होगी? तो इसका हो जाएगा 125, ठीक है। आगे बढ़िए, किसमें वायु परागण सामान्य है? तो घास में। घास में सिंपल सा हो जाता है वायु परागण।
परागकोश के निष्कर्षण को क्या कहा जाता है? तो उसको कहते हैं इमेस्कुलेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? इमेस्कुलेशन। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसमें देखिएगा माइक्रो स्पोरेंजिया के स्पोरोजेनस ऊतक की कोशिकाओं की गुणसूत्रता होगी, तो उनकी जो होगी वो अगुणित होगी। क्या होगी? अगुणित। चलिए आगे बढ़ते हैं। एंजियोस्पर्म इसी को आवृत बीजी कहते हैं, जैसा कि आपको पता है। कौन सा भाग नर युग्मक उत्पन्न करता है? तो उसे परागकण बोलेंगे। ठीक है, आगे बढ़िए। परागकण के जर्मिनेशन तथा पराग नलिका के संचलन को संबंध में कौन सही है? मतलब यहाँ पे संचलन नहीं संलयन होगा। क्या होगा? संलयन के संबंध में कौन करेक्ट है? तो इसका हो जाएगा चीमोटैक्टिक। क्या हो जाएगा? चीमोटैक्टिक नंबर टू। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दुर्बल जल जड़ तंत्र वाले पौधे किस प्रकार प्रोपेगेट करते हैं? तो यह है ग्राफ्टिंग। क्या हो जाएगा? ग्राफ्टिंग, ऑप्शन नंबर फोर। आगे, एक ऐसा द्विलिंगी फूल जो अपने जीवन काल में कभी नहीं खिलता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग कहते हैं क्लेस्टियोगैमस कहते हैं। क्या कहते हैं? क्लेस्टियोगैमस कहते हैं। आगे बढ़िए, लिखा है कि द्विबीजपत्री में बीजपत्रों की संख्या कितनी होती है? तो दो होती है, सिंपल। लघु बीजाणु जनन बनने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो लघु बीजाणु ही कहलाएगा। ठीक है, आगे बढ़िए, लिखा है कि एक विकसित आवृत बीजी परागकोश होता है तो बाइलो बाइलोवर्ड होता है। क्या होता है? बाइलोवर्ड। आगे बढ़िए, स्त्री केसर जिसको पिस्टिल कहते हैं कि नीचे का फूला हुआ भाग क्या कहलाता है? अंडाशय या वर्तिकाग्र, तो उसे तो अंडाशय ही बोलेंगे। आगे आ, हाउस आ, जो क्वेश्चन देख रहे हैं वहाँ किसका विकसित रूम है, आ, रूप है, तो उसे हम लोग हाउस्टोरिया किसका विकसित रूप है, तो उसको बोलेंगे एंटीपोडल कोशिका। क्या बोलेंगे? एंटीपोडल कोशिका। आगे है कीट परागण में लीवर मैकेनिज्म होता है तो वो पाया जाता है साल्विया में पाया जाता है, जिसको सेज फ्लावर कहते हैं, सेग फ्लावर। ठीक है, आगे फिलीफॉर्म समुच्चय किसका अभिलक्षण है? तो इसे अंड कोशिका का भी अभिलक्षण होता है। किसका? अंड कोशिका का। आगे अब देखिए इंग्लिश में थोड़ा सा लिखा है, in angiosperm the site of sexual reproduction is क्या? फ्लावर। ठीक है, आगे ploidy status is gametes is, ठीक है, ठीक है, ploidy status of gametes is क्या कहलाएगा? तो हैप्लोइड कहलाता है। क्या कहलाता है? हैप्लोइड। आगे देखिए ploidy status of zygote is क्या कहलाएगा? तो डिप्लोइड कहलाएगा। क्या कहलाएगा? डिप्लोइड। आगे देखिए male reproductive organ of a flower is क्या होता है कि मतलब कि फ्लावर में कौन सा मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, कौन सा अंग है ऐसा, तो उसे स्टेमन कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टेमन। आगे स्टेमन आर कलेक्टिवली कॉल्ड क्या कहलाता है? तो एंड्रोसियम कहलाता है। क्या कहलाता है? एंड्रोसियम कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Female reproductive organ of a flower, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जनरल सब में पूछता है, तो उसे पिस्टिल कहते हैं। क्या कहेंगे? पिस्टिल। आगे लिखा है कि पिस्टिल्स आर कलेक्टिवली कॉल्ड क्या कहलाएगा? तो जाइनोसियम कहलाता है। ठीक है, क्या कहलाएगा? जाइनोसियम। एंड जो यहाँ पे पिस्टिल वाला कलेक्टिवली कॉल्ड जाइनोसियम हो गया, लेकिन जो यहाँ पे स्टेमन्स वाला था इसको हम लोग एंड्रोसियम बोल, बोल सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, opening of floral bud is called, तो एंथेसिस उसे कहेंगे। आगे बढ़िए, male reproductive part of flower is called, तो क्या कहलाएगा, एंड्रोसियम। सेम एक ही क्वेश्चन को फिर से रिपीट किया है यहाँ पे। Female reproductive part of a flower is called, एक ही चीज़ पूछ रहा है लेकिन थोड़ा घुमा के पूछ रहा है, ठीक है ना। तो जाइनोसियम हो गया यहाँ पे। Androecium is a collection of stamens, देखिए एक ही क्वेश्चन को बार बार घुमा रहा है यहाँ पे, ठीक है। Stamens, the parts of a stamen androecium are, ठीक है ना, मतलब समझ रहा है ना, स्टेमन लिख दिया लेकिन यहाँ पे आपको एक याद भी दिला दिया है, तो ये हो जाता है फिलामेंट एंड एंथर दोनों आता है, ठीक है। Means question number three, one and two दोनों हो जाएगा। आपको एक चीज़ मैं बता रहा हूँ कि इस टाइप से ना क्वेश्चन घुमा क्यों रहा है, तो जो उसका जो आइडिया होता है, जो उसका ये होता है, तो क्वेश्चन घुमा कर ही पूछता है ज़्यादातर आईएससी में, ठीक है। लिखा है कि the part of gynoecium pistil are क्या होता है, तो ऑल हो गया, स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, टोटल चीज़ हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ ऑल आपका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से इस चैप्टर से जितने भी हमारे ऑब्जेक्टिव बनने वाले थे ये सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आप तक प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। एंड आपसे निवेदन है कि आपने इसे लिखा होगा तथा इसका प्रैक्टिस आप करोगे, ठीक है। कभी भी आप एक घंटा दिन में टाइम निकालो एंड इन सभी वीडियोज़ को जिसमें हम ऑब्जेक्टिव बनवा रहे हैं उसे आप ज़रूर देखो। ऐसी बात नहीं है कि एक बार देख लो, लिख लो, काम खत्म हो गया, नहीं नहीं नहीं। रिवीजन मायने करता है। अच्छा से अच्छा रिजल्ट पाने के लिए आपका रिवीजन होना ज़रूरी है। रिवीजन नहीं रहेगा, कितना भी पढ़ लो, कितना भी सिलेबस पूरा कर लो, कोई मैटर नहीं है। लेकिन सबसे जो आपका मेन एग्ज़ाम में अगर कुछ चीज़ का रोल है तो होता है रिवीजन का। रिवीजन, रिवीजन, रिवीजन। कोई भी टीचर आपको बोलेगा, आपके कोचिंग के टीचर भी बोलते होंगे, ज़्यादातर क्या करनी है आपको, रिवीजन करनी है, तभी आप ग्रेट मार्क्स अचीव कर सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में न्यू क्वेश्चन आंसर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।